आज हम आए हैं वरोदरा क्रिकेट एकेडमी के ग्राउन पर जो की सेवा सी में हैं यह देखिए यहां का केंपस एरिया यह ग्राउन पर बच्चे प्रैक्टिस करते हुए बहुत ही बड़ा ग्राउन है हुआ हुआ है चलिए अब अंदर चलते हैं आफिस में मिलते हैं यह देखिए आफिस विसीय का और यहां पर पुश्टर लगे हुए हैं क्रिकेटर के इंडियन क्रिकेटर्स के अबगाइ सहेँ टाफिस पिरस भुश्टर्स प्रप्रेख नियुक्त रड़ हो je और मेरे साथ है रोशन जिद की रोशनी नमस्ते जी नमस्ते मैं हूँ जैजीत कपूर और हमारी यूट्यूब चैनल रोशन जिद की दुनिया में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज हम आये हैं वरोदरा क्रिकेट एकडमी यानकी VCA जो है वरोदरा के सेवासी स्थित एक जगा पर तो आएए यहां के ओनर से कुछ बात करते हैं और इसके बारे में जानकारी लेते हैं अभी हम मिलेंगे मिश्टर हरेंदर पटेल से जो के VCA के ओनर है तो आईए उनसे बात करते हैं और थोड़ी बात जानकारी लेते हैं हलो सर आयम जैजित कपूर यह हरेंदर पटेल VCA के ओनर तो आएए हम उनसे बात करते हैं कुछ और जानकारी लेते हैं तो हम लोग जैसे ही टैनिस पे खिलते हैं वी हम स्टार्टे प्लेइंग अन लेधर बॉल तो एक टुनामेंट थी और हम लोग फर्स टाइम पाटिसिपेट कर रहे थे हमारे सामने छे और टीम थी अच्छी जो कॉर्परेट में खिलती हैं तो हमने फर्स टाइम जैसे ही खिले तो वन बाई वन हम लोग मैच जीतते गए और हम लोग जो सब प्लेयर्स थे वो सब टैनिस के प्लेयर थे तो किसी को पैड पैरना भी नहीं आता था ऐसे हम लोग जर्नी हमारी स्टाट की थी तो उस टाइम पे 2014 में एक कॉर्परेट टूनामेंट थी एंड हमने पार्टिसिपेट किया हम लोग फाइनल तक पाँच गए और वी आर दो चैंपियन ऑफ देट टूनामेंट तेंक यू सो हमें पता ही नहीं था के हम लोग टैनिस खेलते खेल अधर पे खेलेंगे तो उसी टाइम पे वी हैव डिसाइड़ हमारे ग्रूप जो था एवेंजर्स ग्रूप करके हम मुलते हैं तो हमने फ्रेंड्स ही थे सब तो हमने डिसाइड किया के वी हैव लैंड येर इन भाइली तो हम लोग लेट स्टार्ट क्रिकेट एकडेमी किस बच्चे आते हैं यहां पे छे साल से लेके 23 यह तक बच्चे आते हैं गल्स और बउइस और च्रेनिंग किस तरह बहुता है और आगे किसे बढ़ सकते हैं इसके बेस पर 2014 से मेरी जो एकडेमी स्टाट हुई है जी वो ऑल यह लूग चलती है जियाने जो बच्चा जॉन हो अभी 2020 में मेरे साथ अभी अकेडेमी में आ रहे हैं याने उनका एज बढ़ता गया और वो ग्रूप में आगे पर और इनको यहां से आगे कैसे जंप मिलता है VCA जो बरोड़ा क्रिकेड एकेडेमी है इस इस एफिलेटेड वित बरोड़ा क्रिकेड एकेडेमी तो हमारे पास 14, 16, 19 एगूप सब गूप के साथ हमारा एफिलेशन है और हर साल उनका सिलेक्शन प्रोसेस होता है सिलेक्शन मैचीज होती है उसमें हमारे टीम रिप्रेजन करते हैं हमारे जो प्लेयर्स हैं उसमें से जो अच्छा पर्फॉमेंस करते हैं और इसका एड्मिशन टाइम कौन सा रहता है कब एड्मिशन दी सकते हैं बच्चे यहां पर छे साल से बड़े बच्चे मैं जून डिसम्बर ने और यह कभी उनको जॉइन करना है और यह कोई भी आराम से अफोर्ड कर सकता है प्लस हमारे पास ऐसे भी बच्चे आते हैं जो नीडी है जिनका फाइनेंशली सपोर्ट नहीं है तो हमारे एकडेमी में ऐसे भी बच्चे हैं जिसे वी सीय विल सपोर्ट थें उनको कीट भी देते हैं कपड़े भी देते हैं नोट अल्ली फॉर फी स्ट्चर वाइस उनको हम लोग फाइनेंशली भी सपोर्ट करते हैं और उनका कोचिंग में भी और क्लोथिंग और सब में हम लोग सपोर्ट करते हैं अब मैं निकल पड़ा हूँ अपने घर की ओर शाम हो चुकी है यह देखिए सूरज कितना खूपसूरत दिख रहा है दोनों तरफ हर्याली ही हर्याली खेट खलिहान हरे हरे पेड़ यह माहुल मन को बहुत सुकुन देता है मैं पहुँच चुका हूँ अपनी सोसैटी में अपने घर पर और बच्चे बिलकुल अन्जॉय के मूड में है यह देखिए दोस्तों VCA यानि के वडोदरा क्रिकेट एकेडमी का मूबाइल नमबर मैंने बिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है तो इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं गर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेर कर दीजिए और हाँ सब्सक्राइब बटन के बाजू में एक छोटी सी बैल आइकन होगी उसे भी प्रेस करना ना बुले तके आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे अब मुझे दीजे इजाजत, नमस्कार